Hello friends, welcome back to the channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एडवांस साइड चैनिंग के बारे में, किस तरह से हम एक सेपरेट जो फ्रीक्वेंसी है, जो किक के साथ जो अपना बेस है वो जहां पर क्लैश कर रहा है, उसी फ्रीक्वेंसी को हम साइड चैनिंग किस तरह से कर सकते हैं साइड चैन परफेक्ट वे में। तो इस वीडियो में पूरा आपको जानकारी मैं देने वाला हूं। वीडियो लेट हो गई है, उसका कारण ये है कि मैं बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा हूँ, रेगुलरली रोज़ बैठ रहा हूँ, तो टाइम नहीं मिल रहा स्टूडियो से, तो उसके लिए सॉरी। तो इस वीडियो में मैं आज साइड चैनिंग के बारे में कंप्लीट करेंगे। तो आगे से वीडियो आती रहेगी, पर आप थोड़ा वेट कर सकते हो और मैं कोशिश करूँगा कि रेगुलर वीडियो आए। तो बातें कम काम ज़्यादा, चलिए फिर शुरू करते हैं। तो पहले इस ट्रैक को सुनते हैं। ये ट्रैक, इस पर भी मैंने काम किया, ये मैंने दे दिया पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट करके, और कुछ दिन में वीडियो आएगी तो मैं आपको लिंक दे दूँगा, ठीक है। और बताना फिर कमेंट करके किस तरह से लगा आपको मिक्स एंड ऑल प्रोजेक्ट।
सोना मुखड़ा तेरा, सोना सोना मुखड़ा तेरा, दिलड़ू चुराया मेरा, दिलड़ू चुराया मेरा।
तो जैसा कि आपने जहाँ पर अपना किक एंड बेस था, वहाँ पर जो किक एंड बेस को आपने सुना होगा इस जगह पे, तो आपने सुना होगा जो मैंने एक सेपरेट फ्रिक्वेंसी है उसको ही डक कर रखा है, सेपरेट फ्रिक्वेंसी को, ना कि पूरी जो बेस की फ्रिक्वेंसी उसको डक कर रखा है।
दिलड़ू चुराया मेरा।
यहाँ पे आपको जज करना बड़ा मुश्किल हो पा रहा होगा कि साइड चेनिंग हो रखी है कि नहीं हो रखी, हल्का सा पता लग रहा है। तो किस तरह से वो वाला इफेक्ट मैंने जो इस साइड चेनिंग पे क्रिएट किया है तो उसके बारे में बताएंगे। जाएंगे मिक्सर पे, तो यहाँ पर मैं किक और बेस को पहले सोलो कर देता हूँ, ठीक है। तो साइड चेनिंग का जब भी आप यूज़ करते हो, यहाँ किक पे जाते हो, इस तरह से जो भी आपका बेस है यहाँ पे क्लिक करते हो side chain to this track, ठीक है। तो यहाँ से साइड चेनिंग हो जाती है। फिर आप यहाँ पर फ्रूटी कंप्रेसर ले जाते हो, फ्रूटी लिमिटर, वहाँ से कंप्रेशन करके जो मैंने बताया पिछली वीडियो में बताया था, उस तरह से आप कर सकते हो। वो अलग अलग ट्रैक और अलग अलग उस हिसाब से जो आपका टेस्ट है उस हिसाब से आप चाहते हो उस तरह से साइड चेनिंग करते हो। पर इस यहाँ पर जो मैं साइड चेनिंग बता रहा हूँ कि Kickstart के थ्रू बताऊँगा किस तरह से आप साइड चेनिंग कर सकते हो। तो उसके बाद मैंने यहाँ Kickstart लिया, तो Kickstart यहाँ पे जाना पड़ता है ऑडियो वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पे जाना पड़ता है रेंज टूल पे, और यहाँ पर सेटिंग से आगे वाली प्रोसेसिंग पर यहाँ पर साइड चेनिंग का ऑप्शन आपके पास दिख जाता है। तो यहाँ पे राइट क्लिक करके जो जहाँ भी आपकी किक है, जो भी आपने नाम रखा है उसको सिलेक्ट करो, और यहाँ पर ये ऑफ होता है, इसको इस तरह से आपने सिलेक्ट करना होता है। तो यहाँ से क्या होगा, आपका साइड चेनिंग ऑन हो जाएगा।
अगर मैं ऑडियो कैंसिल करके सिंक पे रखूँ तो देखो तो इस तरह से ये सिंक कर रहा है वन टू इस तरह से वन फोर्थ में। तो ऑडियो पे रखना हमने, तो इस तरह से आप यहाँ पर बहुत सारे प्रीसेट मिल जाते हैं तो उसको सिलेक्ट कर सकते। तो मैंने फ्रंट वाला ही सिलेक्ट कर रखा है अपने टेस्ट के हिसाब से। तो यहाँ पे अगर मैं इस तरह से रखूँ तो क्या हो रहा है, जो बेस की फ्रीक्वेंसी है वो सारी जब किक हिट हो रही है तो सारी डक हो रही है वहाँ पर। बेस जब किक हिट हो रही है उसके बाद सुनाई दे रहा है थोड़ा सा स्लाइड जैसा होके, मतलब थोड़ा फेड होके। तो मैक्सिमम टाइम आप इस तरह की ही साइड चैनिंग करते होगे। तो मैंने यहाँ पर अलग तरीके की एडवांस प्रो लेवल की करी है ताकि जो अपना जो किक की मेन फ्रीक्वेंसी है जो बेस के साथ क्लैश हो रही है तो और जो बेस की हो रही है किक के साथ, तो उसको ही डक करा मैंने किस तरह से। अब मैं गया यहाँ पर इक्वलाइज़र में, ठीक है, मैंने यहाँ पर इक्वलाइज़र लिया तो यहाँ पर देखना मैंने किक की फ्रीक्वेंसी कहाँ है मेरी प्रेजेंट सबसे ज़्यादा, यहाँ है, यहाँ पर जाना आपको, ये है वन टू हंड्रेड के आसपास या वन थर्टी के आसपास, यहाँ तक जो मेरी बेस जो किक है वहाँ ज़्यादा प्रेजेंट है, यहाँ तक डेढ़ सौ के या वन सिक्सटी के अराउंड, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैं गया यहाँ पर बेस में और यहाँ पर मैंने जो ये बैंड है इस पर करा क्लिक। तो ये, ये बैंड अगर आप इस पर क्लिक नहीं करोगे तो क्या करेगा, पूरी जो फ्रीक्वेंसी उसको डक करेगा। मैंने बैंड पे गया और यहाँ से जो फ्रीक्वेंसी जो मैं वहाँ पर देखी थी किक में, तो मैं गया वहाँ, यहाँ पर सेट करी मैंने 160, ठीक है। अब ये क्या करेगा, 160 जो तक रेंज मैंने रखी है तो 160 तक जो फ्रीक्वेंसी है यहाँ पर, जब मैं इक्वलाइज़र पे जाऊँ, ये बेस की फ्रीक्वेंसी जो यहाँ तक है 160, ठीक है। तो ये क्या करेगा, जो 160 तक जो फ्रीक्वेंसी है उसको यहाँ से कट करेगा और यहाँ से ऊपर वाली फ्रीक्वेंसी उसको ये कट नहीं करेगा। तो इस तरह से क्या होगा, जो अपनी जो बेस की जो प्रेजेंट फ्रीक्वेंसी होती है, हाइज वगैरह होती है जो, वो इस तरह से लगेगा कि साइड चैनिंग नहीं हुई है, वो पूरी डक नहीं होती और थोड़ा सा अच्छा आपको जो मिक्स है उसमें किक एंड बेस आपको बढ़िया से सुनाई देगा किक के साथ, ताकि ऐसा लगे कि अपनी जो साइड चैनिंग है वो हो रखी है पर नहीं भी हो रखी। तो इस तरह से आप साइड चैनिंग कर सकते हो परफेक्ट वे में, ठीक है। बाकी आपका अलग अलग टेस्ट है, अलग अलग जॉनर पे आप अलग अलग तरीके से, जैसे कि लिमिटर से करते हो उस पर मैंने वीडियो बना रखी है और जाके देख लो किस तरह से करती है। पर इस तरह से अगर आप करोगे तो आप परफेक्ट वे में जो साइड चैनिंग है वो आपके पास होगी। अगर इसको बंद करें, ऑन करके, तो यहाँ पर आपको हल्का सा फ़र्क लग रहा है, कितना क्लियर आपको मिक्स मिल गया है, बिल्कुल हल्का सा फ़र्क है, ना ज़्यादा बेस फ्रीक्वेंसी ऐसे मिसिंग नहीं लग रही। इससे क्या होगा, जो आपकी बेस फ्रीक्वेंसी है वो मिसिंग नहीं लगेगी, ओनली जो किक के साथ क्लैश करी है उसी को आपने नीचे को पुश किया और बाकी जो मैं ऊपर वाली फ्रीक्वेंसी थी हाइज वो वहीं पर रही। तो इस तरह से आप जो प्रोफेशनल तरीके से साइड चेनिंग कर सकते हो Kickstart के थ्रू। तो यही था इस वीडियो में, और बाकी जो कमेंट कर लो नेक्स्ट वीडियो काहे पे चाहिए मैं ला लूँगा, मेरे को टाइम बस कुछ दिन का काम है, दो चार दिन बाकी रह गए, मैं सारे तीन चार सॉन्ग जो है कंप्लीट करके दे दूंगा, उसके बाद रेगुलर होने की कोशिश करूंगा। तो उसके लिए सॉरी, पर मैं वीडियो ज़रूर लाऊंगा आपके लिए। अगर इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला है तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट कर दो। और वन के अभी तक नहीं हुए यार, क्या कर रहे हो आप, ना शेयर करो, सपोर्ट नहीं करो, कैसे हो यार आप। वन के अभी तक नहीं किया, और आपको मैंने जो गिव अवे करना था वो भी मैं दूंगा, जल्दी से कर लो, थोड़े से रह गए अब गिने चुने रह गए, उसको कर लो कंप्लीट। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट यूनिक से अतरंगी से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे ट्यून।